केंद्र सरकार के प्रयास से यहां बिहार में गरीबों को 37 लाग पक्के घर मिले हैं आज बिहार के करीब नव करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन मिल रहा है और मोदी की गरंटी है अगले पांच साल भी मिलता रहेगा बिहार में 84 लाग से जादा आविश्मान काड भी बने है इसलिए ही मैं कहता हूँ जब नियत सही जब नियत सही तो नतीजे सही साथियों बीजेपी सरकार इंसानों की सेवा तो कर ही रहा है हमने पशुधन की भी उतनी ही रक्षा करने का तै किया कि हिंद्र सरकार ने बिहार के करीब दो करोड पशुओं को खुर पका मुपका जैसी बिमारियों से बचाने के लिए मुप्त में टीका करन का अभियान चलाया है आपको कोविड के समय मुप्त में जो मोदी ने टीका दिया वो तो याद है मोदी पशुओं को भी टीका मुफ्त में लगा रहा है पहले गरीबों का जो पैसा बीच में ही लूट लिया जाता था अब वो सीधे आपके खाते में पहुंच रहा है आज बिहार के पच्चासी लाज से जादा किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी का लाब मिल रहा है यहां जमुई में ही किसानों को इस योजना के तहर आठ सो पचास करोड रुपिय से अधिक सीधे उनके बैंक खाते में पहुंचे है आप मुझे बताईए साथियो एक गमनिया गड़बंदन वालों की सरकार होती तो आपके बैंक खाते में सीधे पैसे भेजने वाली व्यवस्ता बनती क्या हो सकता क्या RJD कॉंग्रेस आपके हके सारे पैसे भी लूट लेते और आपसे साइन भी करा लेते क्या पैसा मिल गया है साथियों आज देश के सारे प्रस्टाचारी जो हमेशा एक दूसरे से लड़ते से एक दूसरे पर प्रस्टाचार के आरोब लगाते से एक दूसरे को जेल में बंद करने की मांग कर रहे से अब वो सम मिलकार मोदी आया ब्रस्टाचारी कान खोल करके सुन ले ये मोदी नहीं आया एक सो चालिस करोर देश वाजियों का ब्रस्टाचानियों के प्रती गुश्चा निकल करके आया है आर इसलिए ये मोदी के खिलाब अनाप छनाप पतानी क्या क्या बोलते हैं साथियों मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ मोदी कहता है ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे पताईए ब्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए इस देश से ब्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए हर स्तर पर से ब्रस्टाचार जाना चाहिए जिनोंने लूटा है उन्होंने लोटाना पड़ेगा ये नहीं पड़ेगा साथियों ये कौन लोग है जो ब्रस्टाचार के खिलाब इतने बड़ाई लड़ाई का दिरोध कर रहे हैं आप देखिए एक तरफ NDA सरकार है जो नए उद्योग लगाने की बात करती है दूसरी वार ये लोग है जिर की पहचान अपहरन उद्योग की रही है एक तरफ NDA सरकार है जो सोलर पावर और LED लाइट की बात करती है दूसरी वारे गमंड या कटबंदन वाले लोग बिहार को लालटेन यूग में रखना चाहते हैं हम नचीश्टी के सहयोग से बिहार में हाईवे वर एक्सप्रिस वे बना रहे हैं जब की आरजेडी ने बिहार को गड़े वर खाई में धकेल दिया था एंडिय सरकार गरीबों की उनकी जमीन का प्रॉपर्टी कार दे रही है जब की आरजेडी के लोग गरीबों की जमीनों पर कब्जा करते हैं हम महिलाओं को सुरक्षा की गारंटी देते हैं बेटियों को नए आउसर देते हैं जब की आरजेडी के लोग जंगल राज में बेटियों को सड़कों से उठा लिया जाता था साथ यों हमारी सरकार में राम मंदिर का पांचो वर्थ पुराना सपना पूरा हुआ जबकि यही आरजेडी कॉंगरेस ने राम मंदिर ना मने इसके लिए पूरी ताकत लगा दीजिए आज भी ये लोग राम मंदिर का उपहास उडाते हैं अपमान करते हैं साथियों कॉंगरेस हो या आरजेडी इन्होंने हर मोके पर बिहार और बिहारी गवरव का अपमान किया है यही कॉंगरेस और आरजेडी की जिसने करपुरी ठाकूर का अपमान किया था अभी कुछी समय पहले हमारी सरकार ने बिहार के गवरव करपुरी ठाकूर को भारत रत न दिया तब भी इन लोगों ने उसका विरोध किया इनी लोगों ने रामनाथ कोविजी को राश्पती बनाने का विरोध किया क्या हमानवे मैंटना द राकार को भी यजि परनावक स्थर उया स्थर जरे चिजननी और रामनावक राकी का रामनावक जिसने की जिससा का विरोध को भी जिसने की भी जिससिस्थर के रामनावक पनके पहले रामने capable